अभी हमने hyperbola और इसके एलिमेंट्स को डिस्कस किया है, तो आइए इसको यूज़ करते हुए Exercise 6.6 के सवाल करते हैं। हमारे पास Question 1 क्या है, find equation of the hyperbola with the given data and sketch the graph of each. तो हमारे पास क्या है, फोकाई गिवन है और इसेंट्रिसिटी की वैल्यू गिवन है। हम क्या करते हैं, पहले इक्वेशन ऑफ hyperbola निकाल लेते हैं, फिर उससे वहाँ से प्लॉटिंग करेंगे। तो हमारे पास क्या आ जाएगी, फोकाई गिवन है। अगर हम कहें मिड पॉइंट, हमने पढ़ा था अभी मिड पॉइंट ऑफ फोकाई जो होते हैं वो क्या होता है, सेंटर ऑफ hyperbola होता है। ये आप चीज़ें याद रखेंगे। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, एफ एफ प्राइम का मिड पॉइंट ले लेते हैं। तो मिड पॉइंट कैसे निकालते हैं, हमारे पास पहला फोकाई क्या है 0 6 और दूसरा फोकाई क्या है हमारे पास 0 माइनस सिक्स। तो सेंटर निकाल लें तो क्या आ जाएगा, मिड पॉइंट का फार्मूला होता है x one plus x two divided by two, y one plus y two divided by two. तो ये यूज़ करते हुए मैं निकाल लेती हूँ। तो मेरे पास सेंटर जो आ गया है वो क्या आ गया है, 0 0। अब हमारे पास इसेंट्रिसिटी गिवन है 2। हमारे पास फोकाई इन जनरल क्या होता है, 0 प्लस माइनस सी। तो यहाँ से सी की वैल्यू क्या आ जाएगी मेरे पास, 6। तो ई जो होता है एसेंट्रिसिटी होता है सी ओवर ए। तो यहाँ पे अगर ई की वैल्यू पुट कर दें और सी 6 पुट कर दें तो ए मेरे पास क्या आ जाएगा, ए मेरे पास 3 आ जाएगा। तो हमारे पास ए और सी की वैल्यू आ गई। अब बी की वैल्यू हम निकालना चाहते हैं तो हमारे पास जनरल क्या होता है, B square is equal to C square minus A square. In case of hyperbola हमारे पास बी स्क्वायर जो होता है is equal to C square minus A square होता है। तो यहाँ पे सी की वैल्यू डाल दें और ए की वैल्यू भी डाल दें तो बी यहाँ से आ जाएगा, मेरे पास क्या आ जाएगा 36 माइनस 9। तो यहाँ से बी की वैल्यू हम निकाल लेंगे तो हमारे पास बी आ जाएगा। इसको हम सॉल्व कर लें तो ये मेरे पास क्या आ जाएगा 24। तो हमारे पास यहाँ पे बी की वैल्यू आ गई। इसको मज़ीद सिंप्लीफाई कर लें तो मैं लिख सकती हूँ इसको, बी मेरे पास आ जाएगा 3 अंडर रूट थ्री। हमारे पास ए बी सी की वैल्यूज़ आ गई हैं। अब आप देख सकते हैं हमारे पास क्या है, फोकस जो है 0 प्लस माइनस सी है। तो hyperbola का जो ट्रांसफर एक्सेस होगा वो क्या होगा, अलोंग वाई एक्सेस होगा। तो लिख लेते हैं transversal axis is along Y axis. तो जो जनरल इक्वेशन होगी वो क्या होगी, y square over a square minus x square over b square equal to 1। तो यहाँ पे हम डाल देते हैं, वैल्यूज़ डाल देते हैं तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ए मेरे पास क्या था वाई स्क्वायर ओवर ए क्या था मेरे पास 3, तो ये 9 आ जाएगा, माइनस एक्स स्क्वायर बी क्या था मेरे पास 3 under root three whole square equal to 1, यानी इसको मैं लिख लेती हूँ तो ये क्या आ जाएगा y square nine x square over twenty seven equal to 1। तो ये हमारे पास क्या आ गया, इक्वेशन ऑफ hyperbola. अब हमने निकालने हैं को वर्टिसेस। तो को वर्टिसेस क्या होंगे हमारे पास इस केस में, वर्टिसेस हमारे पास क्या होंगे, Vertices are 0 plus minus a. तो यहाँ से क्या आ जाएंगे, 0 प्लस माइनस ए मेरे पास क्या था यहाँ पर 3 था। तो ये वर्टिसेस आ गए हैं हमारे पास। अब हमने क्या करना है, इक्वेशन ऑफ hyperbola निकाल ली है और हमने अब इसका ग्राफ स्केच करना है। तो बाकी एलिमेंट्स आप देख सकते हैं, फोकस हमारे पास आ गया, वर्टिसेस आ गए हैं। अब हम इनको क्या करते हैं, प्लॉट कर लेते हैं। और इक्वेशन ऑफ जो हमारे पास डायरेक्ट्रिक्स की थी वो क्या बनेगी, वहाँ उसको हम देख लेते हैं, वो हमारे पास क्या आएगी, एसिम्प्टोट की जो आएगी plus minus b over a x. तो अब ये इन एलिमेंट्स को यूज़ करते हुए हम क्या करते हैं, ग्राफ को प्लॉट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पे हमारे पास क्या आ गया है, ए जो है हमने वर्टिसेस को प्लॉट कर दिया है, फिर फोकस निकाल लिए हैं तो हमारे पास ये आ जाएगा plus minus b over a x जो है वो इक्वेशन ऑफ जो होगी हमारे पास क्या होगी, एसिम्प्टोट होगी। होप सो आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। Thank you.